Hello everyone, welcome back to organised learning channel. अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें। तो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं directorate of education GNCT of Delhi की तरफ से मिशन मैथमेटिक्स क्लास टेन के लिए एक फरवरी 2023 का क्वेश्चन ऑफ द डे। तो क्या क्वेश्चन हमें दिया गया है? हमें एक मैच द फॉलोइंग का क्वेश्चन दिया गया है, ठीक है, मैच द फॉलोइंग. ये कॉलम ए में हमें कुछ फिगर्स दी हुई है और ये उन फिगर्स को एक्सप्लेनेशन की एक्सप्लेनेशन दी गई है कि ये फिगर किस चीज़ का कॉम्बिनेशन है या एक सिंगल फिगर किस चीज़ की है ये। तो देखो, जो जैसे कि ये फर्स्ट वाली है, ये एक सिलेंडर और ये हेमिस्फेयर का कॉम्बिनेशन है, है ना। जिस सिलेंडर की हाइट कितनी है 19 और ये यहाँ पे इसकी हेमिस्फेयर की रेडियस कितनी हो जाएगी 6 सेंटीमीटर, ठीक है। तो अब देख लेते हैं कि कॉम्बिनेशन ऑफ सिलेंडर और हेमिस्फेयर कौन सा ऑप्शन है हमारे पास। वो है ऑप्शन नंबर थ्री, यानी कि ये वाला combination of a cylinder and a hemisphere. तो थर्ड ऑप्शन करेक्ट होगा इस फिगर के लिए। नेक्स्ट जो फिगर दी गई है हमें वो क्या दी गई है, ये एक कोन है, ठीक है, इस तरीके से, और ये एक हेमिस्फेयर है। तो कोन और हेमिस्फेयर का जो है कॉम्बिनेशन है ये हमारे पास, ठीक है। तो अब इसमें इसकी हाइट दी गई है फाइव सेंटीमीटर और इसकी रेडियस कितनी है, थ्री सेंटीमीटर है, ठीक है। तो देखो ये कौन सा ऑप्शन में दी गई है, आ, कोन और हेमिस्फेयर का कॉम्बिनेशन, वो है हमारा option number one, combination of a cone and a hemisphere, इसलिए बी का हो जाएगा first option correct. Third figure देख लेते हैं। सी वाला जो पार्ट दिया गया है हमें वो ये देखिए, ये तीन क्यूब्स का कॉम्बिनेशन दिया गया है जिनकी साइड्स कितनी दी हुई है, फाइव सेंटीमीटर, ठीक है। तो ये ऑप्शन देखते हैं कि कहाँ दिया गया है। तो ये है हमारे पास second option, combination of three cubes, इसलिए सी का थर्ड करेक्ट, सी का सेकंड ऑप्शन जो है करेक्ट होगा हमारे पास। इसके अलावा तो कोई और फिगर नहीं दी गई है, बट एक और सिचुएशन वैसे दे रखी थी कि अगर ये हो सकती थी तो cube, combination of a cube and hemisphere, तो ऐसी हमारे पास कोई फिगर नहीं थी जो कि क्यूब और हेमिस्फेयर का कॉम्बिनेशन थी, तो इसलिए ये जो है इन तीनों के लिए ये ऑप्शंस जो है हमने मैच कर लिए हैं। तो आशा है कि आपको ये वीडियो समझ में आ गई होगी तो और आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।